छत्तीसगढ़ के कई जिलों में होगी भारी बारिश, मौसम विभाग ने जारी किया ऑरेंज अलर्ट, गरज चमक के साथ बरसेंगे बादल। बता दें कि छत्तीसगढ़ के कई जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग ने बीजापुर और नारायणपुर जिले के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है, जबकि गरियाबंद, धमतरी, बालोद, राजनांदगांव, बस्तर, कोंडागांव, दंतेवाड़ा, सुकमा और कांकेर जिले के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। राजधानी रायपुर में देर रात झमाझम बारिश हुई। ऑरेंज अलर्ट वाले जिलों में एक दो स्थानों पर भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं जिन जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है वहां मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। प्रदेश में इस सीजन में सबसे ज्यादा बीजापुर में आठ सौ इक्कीस दशमलव नौ मिलीमीटर बारिश हुई है, जबकि बालोद में छह सौ बाईस मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। धमतरी में पाँच सौ बत्तीस, राजनांदगांव में पाँच सौ तिरसठ और सुकमा में छह सौ उनहत्तर मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई है। यह बारिश का आंकड़ा एक जुलाई से पच्चीस जुलाई तक की रिकॉर्ड की गई है, जो सामान्य से ज्यादा है। जबकि सरगुजा में केवल एक सौ बहत्तर दशमलव तीन मिलीमीटर बारिश हुई है, जो यहाँ के सूखे जैसी स्थिति को बताता है। इसके अलावा राजधानी रायपुर में पाँच सौ बीस मिलीमीटर औसत बारिश दर्ज की गई है, जो सामान्य है। मौसम विशेषज्ञ एच पी चंद्रा ने बताया कि एक चिन्हित कम दबाव का क्षेत्र पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी और उससे लगे उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी, उत्तर तटीय आंध्र प्रदेश, दक्षिण तटीय आंध्र प्रदेश के ऊपर है। इसके साथ ऊपरी हवा का चक्रवात सात दशमलव छह किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। इसके और अधिक प्रबल होकर और अवदाब के रूप में अगले चौबीस घंटे में उसी क्षेत्र में बदलने की संभावना है। इसके बाद यह धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी को पार करते हुए उत्तर तटीय आंध्र प्रदेश, दक्षिण तटीय ओडिशा के ऊपर पहुंचने की संभावना है। इधर मानसून द्रोणिका जैसलमेर, कोटा, गुना, रायपुर, भवानीपटना निम्न दाब के केंद्र से होते हुए पूर्व दक्षिण पूर्व की ओर पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी तक एक दशमलव पाँच किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई है। एक विंड शेयर जोन सत्रह डिग्री उत्तर में पाँच दशमलव आठ किलोमीटर से सात दशमलव छह किलोमीटर की ऊंचाई तक विस्तारित है। इसके असर से आज कई जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश और गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। इसके अलावा दक्षिण छत्तीसगढ़ में भारी बारिश की संभावना जाहिर की गई है।